नमस्कार दोस्तों, Subscribe कीजिए Initiating Tech channel को और बेल आइकन को दबाइए नई टेक्नोलॉजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, आप लोग का फिर से स्वागत है मेरे नए चैनल Initiating Tech पे। आज हम बात करेंगे Xiaomi के फ़ोन के बारे में और आपको जैसा पता है कि उन्होंने बहुत ही कम समय में इंडिया में बहुत बड़ा मार्केट बना लिया है अपना। तो इसी चीज़ को बरकरार रखते हुए उन्होंने अपना पहला कदम सेल्फिस्तान की ओर रखा है, ओप्पो और वीवो को टक्कर देते हुए। तो आइए जानते हैं इस फोन के Specification के बारे में। मेरा नाम है हिमांशु गुप्ता, आप देख रहे हैं Initiating Tech. चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं इसके स्क्रीन के साइज के बारे में। इसमें आपको मिलेगी 5.5 इंच की HD display with IPS LCD panel और इसका रेजोल्यूशन है 20x1280p का। तो आते हैं इसके कैमरा पे। इसमें आपको मिलेगा फ्रंट कैमरा 16 मेगापिक्सल का, वो भी फ्लैश के साथ। तो ये तो नहीं पता मूनलाइट है कि सनलाइट है, लेकिन आपको मिलेगा इसमें फ्रंट फ्लैश, वो भी 16 मेगापिक्सल के साथ, और जो कि एक आप कह सकते हो कि बहुत ही अच्छी फोटो देगा बाकी इसके पहले आए हुए फोन्स के साथ, भले वो Note 3 हो, Note 4 हो या फिर 4A क्यों ना हो। तो इसका रियर कैमरा आपको मिलेगा 13 मेगापिक्सल के साथ और आप इस पर वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं 1080p पर, वो भी 30 FPS frame के साथ। तो कह सकते हैं कि आप अच्छी खासी वीडियोस पे रिकॉर्ड कर लेंगे। तो आते हैं इसकी बैटरी लाइफ पे। इसमें आपको मिलेगी 3000 SC mAh की बैटरी, जो कि मुझे लगता है कि प्रोसेसर के साथ इसका अच्छा खासा कॉम्बिनेशन बैठेगा और आपको एक अच्छी बैटरी लाइफ मिलेगी। तो आते हैं इसके नेक्स्ट, वो है प्रोसेसर। इसमें आपको मिलेगा स्नैपड्रैगन का 435, जो कि ऑक्टा कोर प्रोसेसर है और जो कि रन करता है 1.4 गीगाहर्ट्ज़ पे। बहुत ही अच्छा प्रोसेसर है, एक बैलेंस प्रोसेसर है, फोन के साथ ही बहुत अच्छा जाएगा ये और बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस मुझे लगता है ये देगा। और आते हैं अब इसकी बॉडी पे। तो बॉडी पे आते हैं तो बॉडी आपको मिलेगी प्लास्टिक की विद अ गोल्ड फिनिश, जो कि फ़ोन है, और देखने में आपको पूरा एक मेटल सा डिज़ाइन मिलेगा और सामने जो आपको फ्रेम मिलेगा स्क्रीन पे वो है व्हाइट कलर का, बाकी Xiaomi के फ़ोन की तरह पे। तो लुक वाइज तो हम आप कह ही सकते हैं कि पुराने फ़ोन्स की तरह ये है, लेकिन हाँ ये है कि अच्छे बजट में आपको फ़ोन मिल रहा है। तो आते हैं इसके ग्राफिक की तरफ। तो ग्राफिक आपको मिल रहा है एड्रीनो 505 का, जो कि ठीक ठाक है, आपको अच्छे खासे गेम्स रन कर सकते हैं। दोस्तों अब तो आप जान चुके होंगे इसके Specifications क्या है, तो आप जानते हैं कि इसके सॉफ्टवेयर्स के बारे में। तो मैं बता दूं, Y1 ऐसा पहला फोन है जो MIUI 9.0 के साथ आता है और Android 7.0 पे रन करता है। तो ये काफ़ी अच्छी बात है कि हमें लेटेस्ट सॉफ्टवेयर लेटेस्ट फोन में मिल रहा है और हमें मतलब एक पैसा खर्च करने में बहुत संतुष्टि होगी कि हमें एक नई फीचर्स के साथ नया फ़ोन मिल रहा है। तो अब बात करते हैं इसके मॉडल्स के बारे में। पहला मॉडल इसका है 3 GB RAM और 32 GB internal memory के साथ, जो कि आपको मिलेगा 8,999 रुपये में। और सेकंड मॉडल इसका जो है आपको मिलेगा 4 GB RAM और 64 GB internal memory के साथ, जिसकी कीमत है 10,999 रुपये। तो अगर मैं इसके बारे में बात करूं तो कह सकते हैं कि एक अच्छे बजट में आपको फ़ोन मिला है कि जो 8,999 रुपये का फ़ोन है, इसमें आपको सेम रेंज में मिलता है Redmi 4। तो कह सकते हैं कि यार उससे अच्छा कैमरा आपको मिल रहा है, सेल्फी सेंट्रिक कैमरा।
एक अच्छी परफॉर्मेंस भी मिल रही है और एक लेटेस्ट सॉफ्टवेयर मिल रहा है। तो उस फ़ोन से लेने को अच्छा है कि आप इस फ़ोन को लें because उसी बजट में। और आज की डेट में अगर आप मुझसे पूछेंगे 10,000 के अंदर के बजट का कोई फ़ोन, तो ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन है आप जिसे आप चूज़ कर सकते हैं। लेकिन हाँ, 10,999 रुपये वाला जो फ़ोन है इसमें उसको मैं बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांगली रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ because उस बजट में और भी इससे बेहतर शायद फ़ोन मार्केट में आपको मिल सकते हैं। I hope दोस्तों आपको इस फ़ोन के बारे में सारी जानकारी अब तक मिल चुकी होगी, लेकिन फिर भी आपको अगर कोई दिक्कत या क्वेरीज हैं तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में उसे पूछ सकते हैं। I hope आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा और आपके साथ मुझे बात करने में बहुत मज़ा आया। इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें और बहुत ही ज़्यादा उसे शेयर करें, क्योंकि आपके support की मुझे बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है कि जैसे कि मेरा चैनल नया है। आसपास सफाई रखें, बड़ों की इज्जत करें। जय हिंद, वंदे मातरम।